हेलो दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल डिजाइनर बाबा में और अब अपने इसके लाइटिंग करेंगे बेसिक इन्वार्मेंट अपने क्रियेट कर दिया तो करो इसकी लाइटिंग के लिए अब थोड़ा सा यह रेंडर में थोड़ा सा व्रला टाइम लेगा मैं इसको रेंडर जाता हूं थोड़ा सा यह देखो इसलिए मैं कहा रहा था अगर अपना अच्छा सिस्टम होता है तो फिर यह टाइम नहीं लेगा विल्दिंग लाइट कैश तो बिल्कुल ऐसा ही फील में कुछ यह था यहां पर थोड़ी सी ज्यादा लाइटिंग यहां पर ज्यादा और यहां से थोड़ी से लाइट कम रहेगी थोड़ा इवन लाइटिंग मैं कहीं पर ही भी नहीं चाहरा था एक थोड़ी सी मिस्टेक अपने से हो गई कि लाइटिंग सोर्स अपने नहीं रिखाए यहां पर लाइट दिखा दी तो वह भी आप एक लाइट को मैं यहां पर देता हूं दूसरी लाइट को मैं इस जगे पर देता हूं इंस्टेंस रखा मैं दोनों लाइट की पोजीशन ठीक है ठीक है ठीक है चेक कर लेते हैं अपने लाइट को रेंडर लाइट का टेंपरेचर अपने थाटी टू अंडर्ड रखा है तो थोड़ा सा लाइट भी ज्यादा ही है यहां पर देखते हैं यहां पर कितनी आ रही है तो थोड़ी सी लाइट ज्यादा रही है इसका जो रेडियस है और थोड़ा सा में कम कर देता हूं सेक्सिंचेश कर देता हूं देखते हैं क्या चेंजे जाते हैं इसमें तो थीक है यहां पर ठीक हुई है यहां पर देखते हैं यहां पर भी ठीक है तो इस लाइट का मैं कॉपी क्लिएट करता हूं यह दोनों लाइट टू लाइट यहां पर स्लेक्टेड हैं और इस तरब भी अपनी विंडो हैं तो आप इदर ले लें इनको पीछे हैं इस तरह की लाइट थोड़ी से इंपेक्ट कम करेंगी क्यूंकि अंदर से अपने पूरा क्लोज इंपेक्ट नहीं करें क्लोज नहीं बनाया तो उनका वो इंपेक्ट नहीं आ पाएगा में भी तो देखते हैं क्या रहता है बट दूसरा बेनिफिट यह होगा कि उस लाइट की उस साइड की जो उस साइड की विंडो है वहां से भी आपकी लाइट बूम करेंगी तो यह ठोड़ा ठीक है तो अभी जितना है उतना ठीक है तो नेक्स वीडियो में अपन इसकी रेंडर सेटप को अपन पूरा कवर कर ठीक है तो नेक्स वीडियो में पन देखते हैं फाइनल रेंडरिंग इसके किस तरीके से पन करते हैं थैंक यू लाइक नहीं किया है तो लाइक करें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करें थैंक यू